हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं डेटा लॉगर वाईफाई डिवाइस। तो ये डेटा लॉगर वाईफाई डिवाइस क्या होता है और इसका Solar Inverter में क्या रोल होता है, आज इसके बारे में बताएंगे और इसको अपन कनेक्ट कैसे करते हैं। चलिए पहले आपको दिखाते हैं डिवाइस को। ये है वाईफाई डिवाइस और ये इसका एंटीना है जो कि इससे कनेक्ट होता है। तो वाईफाई डिवाइस का क्या यूज़ होता है Solar Inverter में? इसमें क्या होता है कि वाईफाई के थ्रू अपन हम अपने Solar Inverter को वर्ल्ड में कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। अपने को Solar Inverter के पास जाके सोलर की रीडिंग देखने की ज़रूरत नहीं है कि जिसने क्या जनरेशन बनाई है, उसकी ज़रूरत नहीं है। अपन वर्ल्ड में कहीं से भी अपने फ़ोन में उसको एक्सेस कर सकते हैं। उसका क्या स्टेटस है, क्या जनरेशन है, वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा, तो वो चीज़ अपन चेक कर सकते हैं। अपन अब इसको बात करते हैं कि इसको कनेक्ट कैसे करें। कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले अपन इन्वर्टर के पास चलते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अपन आ गए हैं अपने Solar Inverter के पास में। अपना पॉलीकैब का इन्वर्टर है, आप देख रहे हैं अपना पॉलीकैब का इन्वर्टर अभी वर्क कर रहा है। तो अब अपन चेक करते हैं कि इसको कहाँ लगाते हैं और कैसे लगाते हैं। ये देखिए, अपना जो Wifi Dongle है वो इसमें लगता है, नीचे लिखा हुआ है सी ओ एम और ये इसके अंदर आप देख रहे हो चार दांते मगर चार वायर आ रहे हैं। अब डोंगल को कैसे कनेक्ट करते हैं चलिए चेक करते हैं। ये जो आपको सामने कट दिख रही है वो फ्रंट में होनी चाहिए और ये इसके पीछे देखो बारकोड होता है, इसका क्या यूज होता है एक बार पहले अपन इसको कनेक्ट कर लेते हैं, फिर अपन उसके बाद में आपको बताते हैं। चलिए, ये देखो, ये जो आपका कट दिख रहा है इसको सामने, ये फ्रंट में अपने इसको फ्रंट में होना चाहिए और इसको इस तरह से लगाते हैं। जैसे अपन इसको दबाते हैं ये फिट हो जाता है। अब इसको अपन टाइट कर देते हैं। अब ये हम टाइट कर रहे हैं, ये अब टाइट हो गया अच्छे से। अब अब इसका एंटीना लगाते हैं। ये देखिए इसका एंटीना भी लग चुका है। अब अभी अपन इसको वाईफाई, ये जो आप देख रहे हो इसको अपने वाईफाई की रेंज के हिसाब से इधर उधर सेट कर सकते हैं, जहां अपना वाईफाई सही से पकड़ रहा हो। तो वाईफाई की रेंज के हिसाब से अपन इसको सेट कर देंगे। ये अपना Wifi Dongle लग चुका है। अब इसको एक्सेस करना है। तो ये अपना जो Solar Inverter है वो देखिए, ये जनरेटिंग शो कर रहा है, पावर इसका आ रहा है प्रॉपर। और अभी धूप हो रही है इसलिए ये पावर इसका कम आ रहा है। सॉरी धूप क्या, बादल हो रहे हैं इस चक्कर में।
इन्वर्टर पे अपन वाईफाई की सेटिंग करते हैं। उसके लिए सबसे पहले अपने को होम स्क्रीन पे जाना है, मोबाइल की पे। ये आ गया। और मोबाइल में सबसे पहले अपना डेटा बंद कर देना है। डेटा बंद करने के बाद अपना वाईफाई ऑन करेंगे। जैसे अपन वाईफाई ऑन करेंगे तो जो जो वाईफाई पकड़ रहा है वो आपको शो कर देंगे। तो ये देखिए सबसे ऊपर A P four zero nine eight वगैरह ऐसा कुछ लिखा हुआ आएगा। वो अपने वाईफाई मतलब Solar Inverter का वाईफाई है, जो डोंगल है वो शो कर रहा है। अपने इससे कनेक्ट करेंगे। जैसे ही अपने उससे कनेक्ट किया, कनेक्ट होने के बाद अपने को गूगल क्रोम पे जाना है। गूगल क्रोम में अपन एड्रेस बार में डालेंगे आईपी एड्रेस। आईपी एड्रेस है वन ज़ीरो, ये जो है IP address one zero dot one zero dot one zero zero dot two five four और इसको क्लिक कर देना है। ये देखिए ये साइन इन की विंडो खुल गई है। इसमें यूज़र नेम और पासवर्ड आपसे मांगेगा। ये बाय डिफ़ॉल्ट एडमिन एडमिन होता है। अपने को नेक्स्ट किया, ये स्टेटस खुल गया। स्टेटस में क्या है, इन्वर्टर की इंफॉर्मेशन वगैरह, क्या वाट है क्या नहीं है, ये आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा है। अपन इसमें सेट कर सकते हैं अपन जो भी चाहे। इसके देखो नीचे आ रहा है एडवांस सेटिंग, एडवांस एडवांस पे आप क्लिक करोगे तो उसके अंदर आप क्या क्या कर सकते हो, चलो देखते हैं। ये देखिए इसमें आप आईपी एड्रेस सेट कर सकते हो और ये विजार्ड आ गया। विजार्ड के अंदर अपन विजार्ड में क्या होता है कि जो अपने वाईफाई, अपने को जिस वाईफाई से इन्वर्टर को कनेक्ट करना है तो वो यहाँ पे वाईफाई शो कर देगा। तो इनमें से अपना कौन सा वाईफाई आपका जो है जिससे आप कनेक्ट करना चाहते हो उस पर आप चेक मार्क लगा सक लगा दो तो उससे आपका वाईफाई कनेक्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले ये हमारा कौन सा वाईफाई जो भी आपका है, ये अपना वाईफाई था उसको हमने किया। अब इस पर नेक्स्ट करना है। जैसे आप नेक्स्ट करोगे तो न्यू विंडो खुलेगी जिसके अंदर आपको पासवर्ड डालना होता है। तो ये हम इसको नेक्स्ट करते हैं। ये नेक्स्ट किया और ये पासवर्ड की स्क्रीन नेक्स्ट विंडो खुल गई। इसमें पासवर्ड में आपको जो आप पासवर्ड सेट सॉरी आपका जो वाईफाई का पासवर्ड है वो यहाँ आपको सेट करना है। तो आपका जो भी पासवर्ड है वो यहाँ डाल दो। डालने के बाद इसको नेक्स्ट कर दो, ठीक है। तो हम यहाँ पासवर्ड डाल रहे हैं।
फाइव वन, ये अपना पासवर्ड हो गया। नेक्स्ट करते हैं इसको, बाकी कुछ नहीं डालना अपने को। ये नेक्स्ट किया, हाँ यहाँ कुछ नहीं करना, नेक्स्ट और ओके। तो ये अपना सक्सेसफुली हो गया है। अब अपने को इसको बंद करना है, कुछ नहीं करना यहाँ पे। इसको बंद करके अपने को मोबाइल स्क्रीन पे जाना है और दूसरे मोबाइल में अपन जाके इसको चेक करते हैं कि अब इसको एक्सेस कैसे करें। तो यहाँ से अपन इसको बंद कर देते हैं और दूसरे फ़ोन की स्क्रीन पे चलते हैं। ये हमने इसको फ़ोन देख रहे हो आप, इस पर क्या करते हैं अपन गूगल प्ले स्टोर में जाके सबसे पहले अपने को Solar Inverter का जो वो क्या नाम एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करना है। पॉलीकैप के नाम से है, इंस्टॉल करते हैं इसको और ये इंस्टॉल हो गया है। अपन अब इसको ओपन करते हैं। ये ओपन हो गया। ये आप देख रहे हो डिस्प्ले पे रजिस्टर, प्लांट और लॉगिन। अगर आप ऑलरेडी लॉगिन करते हैं तो आपको यूज ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना होता है, लेकिन अभी हमने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो सबसे पहले अपन रजिस्ट्रेशन करते हैं इसका। ये रजिस्ट्रेशन अपन कर रहे हैं। आप यूज़र नेम डालना है सबसे पहले, उसके बाद ईमेल आईडी डालनी है। आप जो भी ईमेल आईडी डालोगे आपकी ईमेल आईडी डाल दो। ठीक है, अभी अपन ईमेल आईडी डाल रहे हैं। ये ईमेल आईडी हो गई। उसके बाद है पासवर्ड। ये पासवर्ड अपन ने जो पहले किया था वो अपन ने वाईफाई का पासवर्ड डाला था, यहाँ अपने को इस एप्लीकेशन का पासवर्ड डालना है। इसको ओपन करने के लिए जो पासवर्ड अपने को यूज़र नेम पासवर्ड चाहिए वो ये अपने पासवर्ड डाला, ये लॉगिन हो गया। अब ये देखिए ये लॉगिन हो चुका है। अब build your plant in one minute पे अपन क्लिक करेंगे। यहाँ पे अपने को I do not have installer पे क्लिक करना है, ओनली दिस टाइम. ये देखिए बारकोड का ऑप्शन आ रहा है, स्कैनर का ऑप्शन खुल गया, सॉरी। तो यहाँ अपने को अपने जो Wifi Dongle है उसका बारकोड स्कैन करना है। अगर आप इन्वर्टर के पास में तो ठीक है, नहीं तो आप एंटर सीरियल की नंबर पे प्रेस करें और यहाँ जो डोंगल का सीरियल नंबर आता है वो यहाँ डालना है। बारकोड के नीचे आपका सीरियल नंबर लिखा हुआ होगा तो वो सीरियल नंबर आप यहाँ डाल दीजिए और सीरियल नंबर डालने के बाद में चेक पे क्लिक कर दो। ये अपन सीरियल नंबर डाल रहे हैं, और ये चेक किया, जैसे ही अपन उस पर चेक करेंगे ये विंडो अपने सामने खुल जाएगी। इसके अंदर अपने क्या होगा, प्लांट की लोकेशन सबसे पहले, और ये इसका एड्रेस आ गया, ये राजस्थान जयपुर, प्लांट का टाइप हो गया कॉमर्शियल वगैरह, ऑन ग्रिड ऑफ ग्रिड जो भी है। और यहाँ ये कैपेसिटी, ये अपन कितने किलोवाट का कैपेसिटी, छः किलोवाट कर दिया। ये करेंसी कौन सी अपनी करेंसी अपनी आईएनआर, इस पर हमने क्लिक किया। ये नीचे कोई मतलब नहीं है। तो ये अपना ऊपर देखिए सब कुछ हो गया, एड्रेस हो गया, प्लांट का टाइप हो गया, और अपना ग्रिड टाइप हो गया कि, कि किस प्रकार का ग्रिड से अपन कनेक्ट कर रहे हैं, ऑन ग्रिड है, ठीक है। अपन इसको नेक्स्ट करेंगे। प्लांट सॉरी पहले अपन इसकी कैपेसिटी चेंज करते हैं एक बार। ये अपना छः किलोवाट का प्लांट है, ये हमने छः किलोवाट कर दिया और अब अपन इसको नेक्स्ट करते हैं। आपका प्लांट आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो कि आपका प्लांट कितने किलोवाट का है। हमारा प्लांट अभी जैसे छः किलोवाट का है तो हमने छः किलोवाट यहाँ डाल दिया है। और ऑन ग्रिड अपना प्लांट है। टाइप देखिए ऊपर टाइप आ रहा है, उसमें भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। नीचे करेंसी आई गई, सब कुछ अपने डाल दिया। अब अपन करते हैं इसको नेक्स्ट। यहाँ यहाँ क्या डालना है अपनों अपने प्लांट का नाम, कॉन्टैक्ट नंबर आपको डालने की ज़रूरत नहीं है, आप प्लांट का नाम डाल दो कोई भी जो भी आप डालना चाहते हो। और प्लांट का नाम डालने के बाद इसको कंप्लीट पे क्लिक कर सकते हो। ये अपन डाल दिया और ये अपन इसको कंप्लीट करते हैं। ये देखिए, ये आपके पास आपका वाईफाई मतलब एप्लीकेशन की जो स्क्रीन है वो खुल गई है, जिस पे आपका यूज़र नेम आ गया, करंट जनरेशन पावर आ गया, daily generation, total generation, daily revenue, तो ये चीज़ आ गई। लेकिन अभी अपने पास इसका डेटा शो नहीं कर रहा है। डेटा शो क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि इसको पाँच से दस मिनट अपडेट होने में टाइम लगता है। जैसे ही अपडेट होगा तो उसके बाद अपने पास ये शो कर देगा कि अपना पावर कितना आ रहा है, डेली जनरेशन क्या है, वो सारी यहाँ शो कर देगा। ठीक है, अपन देखो ये समरी में क्या क्या आता है वो अपन देखते हैं। और ये डिवाइस है, डिवाइस के अंदर क्या क्या आएगा, ये इन्फो, इन्फो के अंदर आपको basic plant information, user name, contact number, location वगैरह ये शो कर रहा है।
अब हम इसको पाँच से दस मिनट के बाद में एक बार इसको चेक करते हैं। तो ये देखिए, अब अपन इसको चेक कर रहे हैं। इसको थोड़ी देर में ये अपन एप्लीकेशन खोलते हैं अपन यहाँ से। पॉलीकैब का ये एप्लीकेशन आपको दिख रहा है, ये उसको खोला, ये आर, ये अपना यूज़र नेम आ गया। यूज़र नेम पे जैसे ही अपन ने क्लिक किया, ये देखिए ये आपके सामने अपडेट हो चुका है। Current generation power, daily generation, total generation, daily revenue, total revenue. तो ये आपका प्लांट अपडेट हो चुका है, आपको डिस्प्ले पे शो कर रहा है। अब आप अपना इसको पूरा कंप्लीट एक्सेस कर सकते हैं। ये समरी आप देख रहे हैं, समरी में टोटल जनरेशन आ रहा है, ग्राफ नीचे ग्राफ्स आ रहा है, डेली, मंथ, ईयर, टोटल। अपन इसको मंथ पे क्लिक किया तो आज की डेट में अपन ने आज लगाया तो इसमें आज का डेटा शो करेगा। ईयर में भी आज का करेगा, टोटल में ये आप देख ही रहे हैं। इसको आपको डिवाइस में एक बार और चेक करवाते हैं कि डिवाइस में क्या क्या शो करेगा। पहले एक बार इसको देख लें। ये करंट पावर ये आपको शो कर रहा है, इन्वर्टर का सीरियल नंबर आ रहा है और ये रिकॉर्ड्स दिखा रहा है। ये देखिए AC output, total daily generation, month, monthly, annual generation, total generation. और ये आपके पास आपकी स्ट्रिंग का वोल्टेज कितना आ रहा है, करंट कितना आ रहा है ग्रिड में देखिए। हिस्ट्री, हिस्ट्री के अंदर DC voltage, DC input, complete चीज़ें शो कर रहा है। ये ग्राफ्स के रूप में आपसे देख रहे हैं। और ये नीचे आपका एसी का वोल्टेज शो कर रहा है आपको। जनरेशन ए डे एगो 1.220 के, क्योंकि अपन ने इसको प्लांट को कल ही चालू किया था। और ये यूज़र नेम आ गया अपना, कॉन्टेक्ट नंबर वगैरह ये आप इसमें ऐड कर सकते हो। आपकी लोकेशन इसमें शो कर रहा है, ग्रिड का टाइप शो कर रहा है, कैपेसिटी देखिए अब छः किलो वाट शो कर रहा है, डायरेक्शन आपका दिखा रहा है और टिल्टेड कितना है, करेंसी। आप इसमें कुछ चीज़ें मतलब आप सेट कर सकते हो जो आपकी इच्छा से, जो आपकी है।
तो कुल मिला के ये है कि अपना ये प्लांट ऑनलाइन हो चुका है। आप अब इसको कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। आप अपने इसको ऑनलाइन अपने इस पर देखते हैं कि जो जनरेशन वहाँ पे शो कर रहा था वो सही है या नहीं है। तो अपन इन्वर्टर की स्क्रीन पे देखते हैं। ये अपना देखो इन्वर्टर वर्क कर रहा है, इसका पावर वगैरह क्या आ रहा है आपको दिख रहा होगा। ये अपना पॉलीकैब का इन्वर्टर है फोर जी। ये आज की डेट है चौदह नौ। ये पावर आ रहा है छत्तीस सौ पचास। इंफॉर्मेशन में अपन करेंगे डीसी का अपने स्ट्रिंग का वोल्टेज आ रहा है जो अभी आपको डिस्प्ले पे दिखाया था, वहाँ पे जनरेटिंग दिखा लिखा हुआ आ रहा है, वो पावर लिखा हुआ आ रहा है। ग्रिड फ्रिक्वेंसी आ गई। Total energy, total energy three twenty. अभी अपन ने ऑनलाइन चेक किया था तब वहाँ पे भी थ्री ट्वेंटी दिखा रहा था, तीन सौ बीस यूनिट दिखा रहा था। और ये देखिए टुडे एंड यस्टरडे, टुडे की सेवन पॉइंट वन और यस्टरडे की दिखा रहा था वन पॉइंट कुछ। ये इन्वर्टर का सीरियल नंबर आ गया। ठीक है, तो आप इसको सब कुछ चेक कर सकते हो ऑनलाइन में, आप इसका पूरा डेटा देख सकते हो। ये हमने प्लांट एसी हमारा D C D B, A C D B, ये अपना डोंगल है। आप उसको रेंज के हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हो कि कितनी रेंज कहाँ से आपका वाईफाई पकड़ रहा है, आप उसको सेट कर सकते हो। तो गाइस सोलर से रिलेटेड और अधिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना।